प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 25 सितंबर को जयपुर प्रवास पर आएंगे। वे ग्राम दादिया वाटिका में परिवर्तन संकल्प महासभा को संबोधित करेंगे। उनके दौरे को लेकर इलाके के 50 से अधिक छोटी छोटी ढाणियां ग्राम पंचायत में उत्सव का माहौल है। यहां संसद के दोनों सदनों में 33% महिला आरक्षण, नारी शक्ति वंदन बिल पास होने को लेकर भी उल्लास का माहौल है। इस महासभा के आमंत्रण के लिए ढाणियों और गांवों में बीजेपी के कार्यकर्ता घर घर जाकर पीले चावल बांट रहे हैं। महिलाएं मंगल गान कर रही हैं। स्वच्छता अभियान चलाया जा रहा है, रंगोली सजाई जा रही है। 24 सितंबर को ढाणियों और गांव में लोग दीप जलाएंगे। आपको बता दें कि pm narendra modi की दादिया में होने वाली परिवर्तन महासभा को लेकर तैयारियां जारी है। नेता प्रतिपक्ष राजेंद्र राठौड़ और प्रदेश महामंत्री भजनलाल शर्मा ने 23 सितंबर को दादिया पहुंचकर सभा स्थल का जायजा लिया। इस दौरान उन्होंने पंडाल और पार्किंग व्यवस्था की भी जानकारी ली। बीजेपी के जयपुर देहात दक्षिण के जिलाध्यक्ष राजेश गुर्जर ने कार्यकर्ताओं के साथ गांवों में पैदल यात्रा निकाली। उन्होंने लोगों से महासभा में पहुंचने की अपील की। गुर्जर ने बताया कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जयपुर आगमन को लेकर लोगों में जबरदस्त उत्साह है। लोग महिला आरक्षण बिल के पास होने से भी खुश हैं। महिलाओं ने यहां मंगल गीत गाकर अपनी खुशी का इजहार किया।